हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे सबको पसंद आने वाली sweet rasmalai. rasmalai को एकदम soft, स्पंजी और आसानी से घर में किस तरह से बनाएं वो मैं इस वीडियो में बनाना बताऊंगी। तो वीडियो को पूरा देखें और अपने घर में ट्राई करें। तो चलिए कुछ नया सीखते हैं। rasmalai की रबड़ी में डालने के लिए कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, थोड़े से काजू, थोड़े से बादाम, आठ से दस केसर के धागे। सबसे पहले हम पनीर फाड़ लेते हैं। उसके लिए मैंने दो लीटर दूध गर्म करने रख दिया है। दूध फाड़ने के लिए मैंने पाँच बड़े चम्मच विनेगर लिया है, उसमें तीन चम्मच पानी मिक्स करके उसको रख लेंगे। दूध को हम एक उबाल आने तक गर्म करेंगे और उबाल आ चुकी है, फ्लेम बंद कर देते हैं। अब हम इसको नॉर्मल टेम्परेचर में लाने के लिए इसमें पानी मिक्स करेंगे। अगर हम इस तरह से पनीर फाड़ते हैं तो पनीर हमारा बहुत ही soft बनकर तैयार होता है। rasmalai के लिए हमें soft पनीर चाहिए रहता है, इसलिए कोशिश करें पनीर घर में ही बनाएं। और पनीर बहुत आसानी से बन जाता है। आप अगर इस वीडियो को देखकर पनीर फाड़ेंगे तो ये एकदम अच्छा soft पनीर फटकर तैयार होगा। ये देखिए, हमने जितना विनेगर लिया था उसी विनेगर से हमारा पनीर फट चुका है। पनीर हमारा बनकर तैयार है। अब इस तरह से कपड़े को मैंने एक बर्तन में लगा लिया है। अब हम इसको छान लेंगे। पूरा पनीर छानने के बाद हम इसको नॉर्मल पानी से अच्छे से धुल लेंगे ताकि जो विनेगर का खट्टापन है वो निकल जाए और पनीर एकदम soft बने। दस से पंद्रह मिनट के लिए हैंग कर देंगे ताकि इसका जो एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए। अब हम रबड़ी बनाकर तैयार करेंगे। उसके लिए इस तरह की कढ़ाई लेंगे। फ्लेम ऑन कर दिया है और इसमें एक लीटर दूध डाल दिया है। दूध हल्का गर्म हो चुका है। अब हमने जो केसर के धागे लिए थे उसको इसमें डालकर ढककर साइड में रख देंगे ताकि उसका अच्छे से कलर आ सके। अब हम दूध में एक छोटी कटोरी चीनी डालेंगे जो कि माप में हंड्रेड ग्राम के आसपास है। हमने दो लीटर दूध का पनीर फाड़ा था, उसके लिए हम एक लीटर दूध की रबड़ी बनाएंगे। हमारे पनीर का एक्स्ट्रा पानी निकल चुका है। अब हम इसको हाथ से मसल मसल कर अच्छा चिकना डो तैयार कर लेंगे। इसको मैश करने में सात से आठ मिनट का टाइम लग जाता है। हम अपने पनीर को जितना अच्छे से चिकना करेंगे उतनी ही हमारी rasmalai soft बनकर तैयार होगी। पनीर हमारा अच्छा soft हो चुका है। अब हम इसको एक साइड में रख देंगे। अब rasmalai पकाने के लिए सीरा तैयार करेंगे। उसके लिए कढ़ाई रख दिया है, फ्लेम ऑन है। अब इसमें तीन गिलास पानी डालकर ढक देंगे। दो से तीन मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें चीनी डाल देंगे। चीनी एक छोटी कटोरी लिया है, माप में देखेंगे तो ये 150 ग्राम है।
अब हम इसको ढककर उबाल आने तक पकने देंगे। तब तक हम अपनी रसमलाई बनाकर तैयार कर लेते हैं। इसके लिए छोटे पेड़े जितना टुकड़ा लेंगे और दोनों हथेलियों के बीच में दबाते हुए चिकने पेड़े बनाकर तैयार कर लेंगे। मैंने बहुत ही आसान तरीके से रसमलाई बनाना बताया है। अगर आप भी इस तरह से रसमलाई बनाएंगे तो बहुत ही सॉफ्ट और स्पंजी रसमलाई बनकर तैयार होगी और इसको बनाने में बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी। पानी में उबाल आ चुका है। अब हम एक एक करके सारी रसमलाई इसमें डाल देंगे। रसमलाई डालते समय हमें एक चीज़ का ध्यान रखना है कि पानी उबलना बंद नहीं होना चाहिए। उसके लिए फ्लेम हाई रखेंगे और धीरे धीरे करके सारी रसमलाई डालकर 15 से 20 मिनट के लिए ढककर पकाएंगे। अगर आपके पास लीड वाली कढ़ाई नहीं है तो आप इनको कुकर में भी विसल हटाकर बना सकते हैं। जो हमने रबड़ी बनाने के लिए दूध रखा था वो हमारा एक तिहाई पक चुका है। अब हम इसमें थोड़ा ड्राई फ्रूट्स और जो हमने केसर दूध में भिगो कर रखी थी उसको डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे। और ये देखिए हमारी रसमलाई कितनी अच्छी फूल कर तैयार हैं और ये डबल हो चुकी हैं। रबड़ी भी हमारी बनकर तैयार है। हम अपनी रसमलाई चेक कर लेते हैं और ये देखिए कितनी सॉफ्ट और स्पंजी रसमलाई बनी है और इनका साइज़ एकदम डबल हो चुका है और ये बहुत ही परफेक्ट बनकर तैयार हुई हैं। अब हम इनको दो चम्मच के बीच में रखकर इनका एक्स्ट्रा रस निकाल कर इनको एक बाउल में निकाल लेंगे। सारी रसमलाइयों को इसी तरह रस निकाल कर बाउल में निकालेंगे और जो हमने रबड़ी बनाई थी वो रबड़ी हमारी एकदम गर्म है और इसमें हम गरम गरम रबड़ी डाल देंगे ताकि हमारी जो रसमलाई में रबड़ी अच्छे से ऑब्जर्व हो सके। हमने सारी रसमलाई बाउल में निकाल लिया है। जो थोड़े से ड्राई फ्रूट्स बचाए थे उससे हम इसकी गार्निशिंग कर देंगे। तो ये देखिए कितनी सॉफ्ट और स्पंजी रसमलाई बनकर तैयार है। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा मेरा वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएं, लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you.